नमस्कार आप देख रहे है प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान अस्मानी बुलेटिन के शुरुआत बड़ी खबर से करेंगे जहाँ सीम योगी आदतनात आज आयुध्या दोरे पर है जहां उन्होंने होड कोग मील की योजना का शुबारब किया है वह इस मौके पर हुए कारिक्रम में उन्होंने अपने हाथ से बच्चों को परोसकर खाना भी खिलाया है इसके साथ ही उन्होंने आंगनबाडी केंद्रों पर रजिस्टर तीन से छे साल के बच्चों को गर्म पका भोजन उपलब्द कराये जाने के लिए होट कुग मील योजणा का शुबारब किया बता दे कि यूपिक के 35 जनपदों में 3,401 आंगनबाडी केंद्रों पर ये योजणा फिलाल चलाई जाएगी बायोबेनों हम सब जानते हैं कि प्रदेश में लगभग 1,90,000 आंगनबाडी केंद्र संचालित हैं जिन में 2 करोड सेथिक लाभार्थी इन सभी आंगनबाडी केंद्रों में पंजिकिरते हैं इन सभी केंद्रों में जो 6 प्रकार की सेवाएं हैं अनुपुरक पुछ्टाहार है, साला अपुरु सिक्सा का है, स्वास्ते जाच का है, तंदरभन सेवायं का है, टीका करण का है, पोशा और स्वास्ते शिक्सा ये सभी कारेक्रम वहाँ पर पहले से संचालित हो रही है इन सभी योजनाओं को ध्यान में रख करके ये पहली बार हम लोग प्रदेश में कर रहे हैं कि तीन से छे वर्स तक के बच्चों को जिनमें असी लाख ऐसे बच्चे हैं जो पंजिकर्थ के गए हैं उन्हें हाट कुप मील उपलब्द कराने के कारेकाद यहाँ पे हम सुभारंब कर रहे हैं और यह मेरा सभाग्य है कि रामलला के अपने धाम में बिराजमान होने के पूर वाज मैंने इन बच्चों को यहाँ पर इस योजना के साथ जोड़ा है मुझे अत्यनता आनंद के नुभूती इस कारेक्रम के साथ भी क्योंकि बच्चे तो भगवान के रूप होते हैं और आप सुभा के साली हैं कि काहना को दौपर युग में यसुदा मैया ने बच्च्बन में उनको पाला होगा पोसा होगा आज तो आपको ऐसे सेखणों कानहों को उनकी सेवा करने का उनकी पोषण करने का उनको स्वस्त रखने का और ससक्त भारत की आधार सिला को मजबूत रखने का सोभग्य प्राप्त हो रहा है इसको हम सब को एक औशर मनना चाहिए और इस्वर के द्वारा प्रदत्ती सौसर का हम लोगों को लाव ले करके इस कारिक्रम को सभल ताकि नहीं उचायों तक पहुंचाने के कारिक्रम के साथ भी जोड़ना चाहिए अयोधिया के बाद मुख्यमंत्री योगी आदतनाद दो दिनों के अपने गोरक पुरदोरे पर जाएंगे जहां मुख्यमंत्री 175.38 करोड रुपए के विकासकारियों की सौगात देंगे वही सीम जीडिये की 116 विकास पर योजनाओ को शिलान्यास और लोगकारपन भी करें मिली जानकारी के मुख्यमंत्रियों के हातों पाच आवंटियों को आवंट अनपत्र भी बाटी जाएंगे और उपस्तित लोगों को संबोधित भी सीम योगी आदतनाद करेंगे यूपी के बुलंच शेयर में पिता और पुत्र के रिष्टे को शर्मसार कर देने वाला एक मामला सामने आया जहां एक बुजर्ग पिता को उसके पुत्र ने घर से बाहर निकाल दिया है जिसके बाद वो अपनी फरियाद लेकर डियम के पास मौचे वह पिड़त पिता ने जुस बेटे को पढ़ा लिखा कर समाज में एक पतिष्ठा और फैचान दिलाई उसी बेटे की डियम बुलंच शेयर सीपि सिंग को दर्द भरी कहानी सुनाते हुए उनकी आखे भर गई है बुलंच शेयर का लेक्टुएट इस्तिट डियम का रियाले में पेड़ित पिता ने डियम से अपने भरन पोशन की गुहार भी लगाई है देखे आज जनता दर्शन में 88 साल के बुजुर्ग हमारे सामने आये थे कि हमारे बेटे ने हमको घर से निकाल दिया है मेरा भर पोशन की ब्युस्ता की जाए मैंने उनसे बात की तो उनका बेटा किसी नौरतन कंपनी में एक बड़े पत परकारिवरत है मैंने उनसे नंबर ले करके उनसे बात की उनके बेटे से और बात की दवरान या समझ में आया कि पुत्र और पिता में किसी बात को ले करके भेंकर कम्यूनिकेशन गैप है दोनों की बागता कराई गई है और वो आएंगे अपने बेटे को अपने पिता जी को ले करके जाएंगे और ये में सुबह एक सड़क हाथसे में सिपाही की मौत हो गई है वह साथी गंभी डूप से घायल हो गया है आपको बता दे कि ड्यूटी से लोट रहे सिपाहीयों की बाई का वारा जानवा से टक्राने के बाद अनियंत्रित होकर गिर गई और दोनों सिपाही सड़क पर ही गिर पड़े और पीछे से आ रहे है ट्रक ने एक सिपाही को रॉन दिया जिसकी घटनस्तर पर ही मौत हो गई है जबकि दूसरा सिपाही गंभी डूप से घायल हो गया है जिससे इलाज के लिए कानपूर ले जाए गया है गटना की जानकारी मिलता ही पुलिस हदीक शक समेथ पुलिस फोर्स घटनस्तर पर पहुचे और सिपाही के शफ को कबजे में ले लिया है साथी पोस्ट मॉटम के लिए भी बेच दिया गया है अगली ख़बर बदायू से है जहाँ असलाम अगर था है अगर पंच रुदायर में एक अग्यात व्यक्ति का शफ मिलने से हड़ कम मच गया है वह सुचना पर पहुचे पुलिस ने जब पहचान करवाय तो मिलता की पहचान दारान अगर निवासी वालमी की समाज के रूप में हुई है जबकि परिजनों के मताबिक मिलतक तीन दिन पहले अपने साड़ों के यहां हरनातपुर कुतवाली बिसौली गया था जिसके बाद शफ मिलने से परिजनों में हड़ कम मच गया है फिलाल पुलिस ने शफ को कबजे मिले कर पोस्ट मॉटम के लिए भेज़ दिया है और पुलिस आगे की कारवाई में जुट गई है अगली खबर कानपुर से है जहां चकेरिस थेत एर फोर्स स्टेशन 24 प्रेटेनियम जुबली समारों मना रहा है इस मौके पर एर फोर्स के ओर से एर शो का भी आयोजन किया जाएगा समारों करीब चार घंडे तक चारेगा जुसमें विंटेज एर क्राफ्ट फ्लाइंग डिस्प्रे भी किया जाएगा इसमें पुराने विमानों को देखा जा सकेगा वह एर वारियर्स ड्रिल परफॉर्मेंस में वायुसैनिक अलग-अलग हुनर दिखाएंगे इसके साथ एर फोर्स प्रवक्ता के मताबिक एर फोर्स स्टेशन चकीरी का वन बेस मरमट डिपो एक प्रमुक विमान सेवा एज और भारती अबायुसैना की सबसे पुरानी रख रखा विकाई है 24 नमबर को 75 साल पूरे होने पर ये प्लैटेनियम जूबली मनाई जा रही है और प्रवक्ता के मताबिक कारिकरम का शुबारम पहले दिन कवर के विमोचन के साथ किया जाएगा इस प्लैटेनिम जूबली स की महिला और उसके पती पंकच पर मारपीट किया जाने का रूप लगाया क्योंकि उनकी छट पर गंदगी किरने से दोनों दबपती ने बुज़ुर्ग महिला से मारपीट की आपको बता दे कि पंकच पुलिस उभाग में सिपाही है जिसके चलते इस्थानिय पुलिस ने कोई कारवाई नहीं कि और हैरानी वाली बात तो ये है कि ये घटना बीती शाम की है जिसके अब तक चिनहट पुलिस ने कोई फवायार तक नहीं दर्श की है जबकि पिरिद कुम GG lah का बेटा BGP पार्टी में सम्मानित पत पर भी तैना थे अगली खबर लगनओ से हैं जहां राजधारी लगनओ के सड़कों पर याता यात नियमों का पालन कराने के लिए लोगों को लगातार जागरू किया जा रहा है यातायाद पुलिस लोगों को देने के लिए लगतार कई अभियान चला रही है वही आज अज़दगन चुराहे पर यातायाद पुलिस के साथ यमराज और स्कूली बच्चों ने मिलकर एक अनोखा सरक्षा अभियान चलाया सभियान की तहट लोगों को यातायाद नियम के पालन करने का संदेश दिया गया और जिन वहाँचालकों ने अपना हेलमेट नहीं पहना था उनको छोटे छोटे स्कूली बच्चों ने गुलाब देकर यमराज के साथ यातायाद नियमों के पालन की शपत दिलाई है इसके साथ ही बच्चों ने वहाँचालकों के हेलमेट पहनना क्यूं जरूरी है ये भी बताया वहे कुछ वहाँचालकों को यमराज अपने साथ यमलोक ले जाते हुए भी दिखाई दिये अगली खबर पीली भीत से है जहाँ पूरन पूर तहसील शेतर के गाओ गुलडिया रिवासी माला सिंग पत्नी अमित सिंग ने गुरुवार को मुख्यमंत्री को भेजे शुकायती पत्न में बताया कि गाओ भगौदी पूर में ठाकुर जी महाराज के मंदर का निर्माड उनके पूरवजों ने कराये था जुसमें उन्होंने लगबा 34 एकर जमीन भी दान की थी जिसकी देखबाल पेड़ता के पूरवजों के बाद माला सिंग और उसके पती अमित सिंग कर रहे हैं वहीं मंदर के जमीन पर दबंग भू माफिया शिफशंकर, सुरेंदर गंगुबार, कलेक्टर दीक्षित और रागुवेंदर शुकला के खिलाफ कई गंभीर धाराओं में मुकदमे दर्ज हैं वहीं लोग जबर्दस्ति मंदर के संपती पर अवैद कबजा करना चाहते हैं आरोप है कि साठगार्ट के चलते एसडियम ने भू माफियाओं के हक में फैसला कर दिया है जब कि मामला पीली भीत नियायाले में विचारा धीन है आपको बता दे कि पीडित दंपती नियाय नहीं मिलने पर तहसील परिसर में आत्मदा करने की जतामनी दी है जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर भी अवारल हुआ है इस बुलिटन में फिलहाल के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेंगे आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार